हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष टॉपिक प्रस्तुत हुआ है, कई मानने में काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम व्यू से, ठीक है। इसमें हम हर एक बात पे विस्तार पर चर्चा करेंगे और वो सारे जो है पहलू पर विचार करेंगे जो अब तक अछूता था। तो चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। यहाँ पर जो हम कर रहे हैं सियालकोट, सियालकोट ये जो है मैप वर्क के अंतर्गत है सियालकोट। लेकिन सियालकोट करने से पहले मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि जितना हो सके इस वीडियो को शेयर जरूर करें, क्योंकि हर एक बच्चे तक इस वीडियो को पहुँचाना है, ये हमारा उद्देश्य है। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो तो जनरल सी बात है तो चैनल सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पर सिक्स क्लास से लेके एम ए तक के बच्चों के लिए सारी वीडियो मिलेंगी, तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण बन जाता है। यदि हम बात यहाँ करें सियालकोट, तो सियालकोट देखा जाए तो काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है और सियालकोट भी पाकिस्तान में है। सियालकोट जो है वर्तमान पाकिस्तान में है, जो कि उत्तरी पंजाब का प्रांत का एक नगर है। आप कंफ्यूज हो गए कि भाई उत्तरी पंजाब के प्रांत का एक नगर है, तो मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान में हमारा कुछ भाग पाकि-, पंजाब का गया हुआ है, कुछ हमारे इंडिया में, इंडिया में है। तो इसे उत्तरी पंजाब के नाम से जाना जाता है पाकिस्तान का क्षेत्र। तो सि-, सियालकोट भी जो है वर्तमान पाकिस्तान में उत्तर, उत्तरी पंजाब प्रांत का एक नगर है। प्राचीन काल में देखा जाए तो संगला भारतीय उपमहाद्वीप में सकल नाम से प्रसिद्ध था। सियालकोट शहर के उत्पन्न होने के बारे में जानकारी पाने में कई स्रोत हैं। यानी देखा जाए अगर हम सियालकोट की बात करें तो सियालकोट के शहर के उत्पन्न होने यानी इसकी उत्पत्ति हमें कई जो है स्रोत मिलते हैं कि इसके बहुत से द्वंद्व कथा है कि सियालकोट का निर्माण कैसे हुई। इस क्षेत्र की खुदाई में ग्रीक सिक्के बहुलता से प्राप्त हुए हैं। जब सियालकोट के क्षेत्रों की खुदाई की गई तो यहाँ पर हमें हर तरह के सिक्के मिले और इस सिक्के से हम जो है वहाँ के क्षेत्रों के बारे में बता सकते हैं, उनमें कौन-कौन से राजा जो है राज्य किए, इसके बारे में भी हम जान सकते हैं। प्राचीन ग्रीक मंदिर एवं कई बौद्ध स्तूप प्राप्त हुए हैं। तो इससे ये पता लगता है कि यहाँ पर सियालकोट में बहुत से मंदिर के साथ साथ बौद्ध स्तूप भी थे, यानी बौद्ध धर्म को भी यहाँ प्रायोरिटी दी जा रही थी। हिंदू पौराणिक मान्यताओं के अनुसार देखा जाए तो सियालकोट का राजा सब अथवा सेल होते थे, जो कि माद्र देश का शासक था। वह राजा पांडु की दूसरी रानी माद्री की भाई था।
और वो इस इसको बसाया, यानी सियालकोट का बसाने का श्रेय जो जाता है ये हिंदू मान्यता के अनुसार है कि यह राजा पांडु की दूसरी रानी मद्रिका का भाई का ने बसाया था इसको। हिंदू ग्रीक इतिहास किताबों में सियालकोट नगर के बारे में तीन सौ सत्ताईस बीसी में बताती है और यह नगर सिकंदर के साम्राज्य के अंतिम पूर्वी छोर पर स्थित था। यानी ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि यह नगर सिकंदर के साम्राज्य के अंतिम पूर्वी छोर पर स्थित था, जिसे प्राचीन ग्रीक नक्शों में भी दिखाया गया है। प्राचीन नक्शों में भी हम इसके बारे में एनालाइज कर सकते हैं। कहते हैं पाँचवीं सदी के अंतिम वर्षों में हूण सम्राट तोरमन और उसके बेटे मीर कुल ने इसे अपने राजधानी बनाया। पाँचवीं सदी में जो हूण सम्राट सम्राट था तो और उसके बेटे मिहिर कुल ने जो है सियालकोट को अपनी राजधानी बनाई, इसलिए भी इसका महत्ता और बढ़ जाती है। सियालकोट मोहम्मद गौरी के पंजाब पर आक्रमण करने के बाद दिल्ली सल्तनत के अधीन आ गया था। तो देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण टर्निंग पॉइंट थी कि सियालकोट जो है मोहम्मद गौरी के पंजाब पर आक्रमण करने के बाद दिल्ली सल्तनत के अधीन, यानी दिल्ली के अंदर चला गया था सियालकोट, यानी उसके पार्ट बन गया था। उसके पश्चात यह मुगल साम्राज्य का एक भाग रहा, यानी काफ़ी समय काल तक सियालकोट जो है मुगल साम्राज्य का एक भाग था और मुगल साम्राज्य की समाप्ति पर पख्तूनों को इस पर कब्जा कर लिया और उसके बाद यह राजा रणजीत सिंह के सिख राज्य के अधीन रहा। यानी देखा जाए तो पहले मुगल, उसके बाद राजा रणजीत सिंह के अंदर जो था सियालकोट था, जो कि उनकी मृत्यु के बाद ब्रिटिश राज्य को स्थानांतरित हो गया। तो देखा जाए कहीं ना कहीं हर एक जो है राज्य में कुछ इसी तरह की घटना हमें देखने को मिलता है कि पहले मुगल का था, मुगल के बाद जो यहाँ पर राजा रणजीत सिंह ने राज किया, उसके बाद अंग्रेज़ों के अधीन हो गई। कहते हैं अगर हम सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय बहुत बड़ी तादाद में जो है लोगों ने यहाँ के किलों में छिपकर अपनी जान की रक्षा की थी। सियालकोट इसलिए भी प्रचलित है कि जो अठारह सत्तावन क्रांति हुई थी तो बहुत से सैनिक जो हैं इसी में छिप कर जो है अपनी जान बचाई थी सियालकोट में। सियालकोट में बहुत से मुस्लिम विद्वानों एवं देखा जाए तो धार्मिक नेताओं की समाधि एवं कब्रें भी हैं। तो ये भी महत्वपूर्ण बना देता है सियालकोट की कि यहाँ पर मुस्लिम विद्वानों एवं धार्मिक नेताओं की समाधि एवं कब्रें भी यहाँ पर बनाई हुई है। यहाँ संत मुरादरा शाह की दरगाह भी है और पुराण का कुआँ एवं ऐतिहासिक जगह जिसका संबंध भगत पुरन से है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर इसको बना देता है।
कहते हैं यह सियालकोट नगर के बाहर स्थित है और सियालकोट फोर्ट पाकिस्तान के पुराने किलों में से एक माना जाता है और इसे दूसरी शताब्दी में बनाया गया था। जमीला मस्जिद सबसे बड़ी एवं सुंदर मस्जिद है। जो यहाँ पर जमिया मस्जिद है वो सबसे सुंदर मस्जिद है। यहाँ तीन प्रमुख पार्क भी है, जिसमें जो है खयाबान ए इकबाल और गुलशन ए इकबाल एवं एवं यहाँ गैरिसन पार्क भी शामिल है। तो देखा जाए तो यहाँ काफ़ी पार्क भी नज़र आ जाती है। सियालकोट इसलिए भी काफ़ी प्रचलित प्रचलित है क्योंकि यहाँ पर रेल, बस, वायुयान की सुविधाएं भी बहुत ही आसानी से उपलब्ध रहता है। इवन देखें तो यहाँ इंजीनियरिंग, मेडिकल, कॉमर्स, आर्ट्स शिक्षा की भी बड़ी संस्थाएं खुली हुई है, बहुत से कॉलेजें बनाई गई है, इसलिए सियालकोट का और भी महत्व बढ़ जाता है। तो देखा जाए तो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से सियालकोट जो है काफ़ी महत्व रखता है और आप जो है इसको समझ भी गए हुए जो काफ़ी महत्वपूर्ण है।